हेलो फ्रेंड, आज NCERT सार संग्रह physics के ऑप्टिक्स पार्ट को पढ़ेंगे। इस वीडियो में आपको एनसीईआरटी के पूरी सार संग्रह मिलेगा, जिससे कि आपके टाइम का बचत होगा। और इसमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डाला हुआ है और पूरे एनसीईआरटी का निचोड़ है, जो सभी एग्जाम के दृष्टि से है, चाहे वो बीपीएससी, यूपीएससी, बिहार दरोगा, एनटीपीसी या ग्रुप डी हो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑप्टिक्स यानी प्रकाश की। प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। मृग मरीचिका या मिराज किसका उदाहरण है? मृग मरीचिका या मिराज प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उदाहरण है। प्रकाश के तरंगों के वायु से कांच में जाने पर उनके कौन से गुण प्रभावित होते हैं? तो तरंग दैर्ध्य और वेग प्रभावित होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उसकी आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी अपरिवर्तित रहती है। निर्वात में प्रकाश की गति कितनी होती है? तो निर्वात में प्रकाश की गति three into ten to the power eight metre per second होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऊर्जा का रूपांतरण किस प्रकार होता है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऊर्जा का रूपांतरण प्रकाश ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा में होता है। चलिए आगे देखते हैं। दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो दाढ़ी बनाने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश सजावट के लिए विसर्जन लैंप या इमर्शन लैंप्स में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? प्रकाश सजावट के लिए नियॉन का उपयोग किया जाता है। लाल रेड रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक जबकि बैंगनी या वायलेट रंग के तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। क्षितिज या होरिजन के समीप सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घवृत्ताकार दिखाई देने का कारण है प्रकाश का अपवर्तन या रिफ्रैक्शन। वास्तविक सूर्योदय से कुछ समय पहले ही सूर्य क्यों दिखाई देने लगती है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण वास्तविक सूर्य उदय से कुछ समय पहले ही सूर्य दिखाई देने लगता है। खतरे के संकेत के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग क्यों किया जाता है? खतरे के संकेत के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग इसलिए किया जाता है कि लाल प्रकाश का प्रकीर्णन या स्कैटरिंग सबसे कम होता है। साबुन के पतले झाग में चमकदार रंग किस घटना के कारण दिखाई देते हैं? बहुलित परिवर्तन या मल्टीपल रिफ्रैक्शन और व्यक्तिकरण के कारण। चलिए आगे देखते हैं।
स्पष्ट दृष्टि या क्लियर विजन की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो स्पष्ट दृष्टि या क्लियर विजन की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। दीर्घ तरंग की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा लघु तरंग की अधिक प्रकीर्णन होती है, इसलिए आकाश का रंग नीला दिखाई पड़ता है। तंतु प्रकाशिक संचार या फाइबर ऑप्टिकल कम्युनिकेशन में संकेत किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? प्रकाश तरंगों के द्वारा। चलिए आगे देखते हैं। विभिन्न माध्यम में प्रकाश की चाल मीटर पर सेकेंड में। निर्वात में प्रकाश की चाल three into ten to the power eight metre per second होता है। कांच में प्रकाश की चाल two into ten to the power eight metre per second होता है। और जल में प्रकाश की चाल two point two five into ten to the power eight metre per second होता है। रॉक साल्ट में प्रकाश की चाल one point nine six into ten to the power eight metre per second होता है। तारपीन का तेल में two point zero four into ten to the power eight metre per second होता है। नाइलॉन में प्रकाश की चाल one point nine six into ten to the power eight metre per second होता है। आगे देखते हैं, परंपरागत कैमरे के किस भाग से आंख के रेटिना की तुलना की जाती है? फिल्म। एंडोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो एंडोस्कोप प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रकाश की विकिरण लाइट रेडिएशन की प्रकृति कैसी होती है? प्रकाश के विकिरण या लाइट रेडिएशन की प्रकृति तरंग एवं कण दोनों के समान होती है। किस अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिस रंग का वह परिवर्तित करता है? किसी परावर अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिस कारण वह परावर्तित करता है। ले आगे देखते हैं। हीरा का उच्च अपवर्तनांक के कारण चमकता है क्योंकि हीरे का अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होता है, इसलिए तराशने पर उसकी चमक बढ़ जाती है। प्रकाश की गति किस माध्यम में सबसे कम होती है? तो प्रकाश की गति कांच में सबसे कम होती है। अस्त होते समय सूर्य लाल रंग की क्यों दिखाई पड़ता है? सूर्य अस्त के समय प्रकाश के प्रकीर्णन या स्कैटरिंग के कारण लाल दिखाई पड़ते हैं। एक इलेक्ट्रॉनिक पुंज को फॉस्फोरस कोडेड परत पर फोकस करके प्रतिबिंब को पर्दे पर प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? रोस्टर स्कैन कहलाता है। दूरदृष्टि दोष या हाइपरमेट्रोपिया निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए उत्तल लेंस या कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग किया जाता है।
चलिए आगे देखते हैं। नीला, हरा एवं लाल तीन प्राथमिक रंगों या प्राइमरी कलर्स के मिश्रण से अन्य सभी रंगों के निर्माण होता है। वस्तु के त्रिविमीय या थ्री डी प्रतिरूप को अंकित तथा पुनरावृत्त करने के तकनीक क्या कहते हैं? उसके होलोग्राफी। प्रकाश का रंग किससे निर्धारित होता है? तो प्रकाश का रंग तरंगदैर्ध्य से निर्धारित होता है। पढ़ने में काम आने वाले दर्पण में कौन से लेंस उपयुक्त होता है? उत्तल लेंस। चलिए आगे देखते हैं। यदि वायुमंडल अनुपस्थित हो, प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा और इसलिए आकाश काला दिखेगा। चलिए आगे देखते हैं। दूरदर्शन के संकेत एक निश्चित दूरी के बाद क्यों नहीं मिल पाते हैं? पृथ्वी की सतह या वक्राकार कर्व होने के कारण एक निश्चित दूरी के बाद दूरदर्शन के संकेत नहीं मिल पाते हैं। दूरदर्शन के प्रसारण में श्रव्य संकेतों का प्रेषण करने के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया जाता है? आवृत्ति मॉड्यूलन या फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का प्रयोग किया जाता है। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण या प्लेन मिरर की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होनी चाहिए। वाहन में पृष्ठ दृष्टि दर्पण या रियर व्यू मिरर के रूप में दृश्य अवलोकन के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दृष्टि पटल या रेटिना पर किस प्रकार के चित्र बनता है? वस्तु से छोटा और उल्टा बनता है। किस रंग के प्रकाश की ऊर्जा सर्वाधिक होती है? नीला प्रकाश का ऊर्जा सर्वाधिक होती है। चलिए आगे देखते हैं। एक आंख की अपेक्षा दो आंख से देखना अधिक स्पष्ट होता है, इसका क्या कारण है? इससे देखी जाने वाली वस्तु की दूरी और गहराई का सही अनुमान होता है। वायुमंडल में प्रकाश के प्रकीर्णन के प्रमुख कारण क्या है? वायु में उपस्थित धूल कण। अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? तो काला दिखाई देता है। निकट दृष्टि दोष या मायोपिया को दूर करने के लिए अवतल या कॉनकेव लेंस का प्रयोग किया जाता है। लेंस की क्षमता की इकाई क्या है? डायोप्टर। विभिन्न रंगों के तरंगदैर्ध्य लैम्डा। बैंगनी रंग के तरंगदैर्ध्य उनचालीस सौ से एंगस्ट्रॉम से चौवालीस सौ साठ एंगस्ट्रॉम होता है। नीला या जामुनी रंग के चौवालीस सौ साठ से छियालीस सौ पचास एंगस्ट्रॉम होता है। आसमानी का छियालीस सौ पचास से पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉम होता है। हरा रंग का पाँच हज़ार से सत्तावन सौ एंगस्ट्रॉम होता है। पीले रंग का सत्तावन सौ एंगस्ट्रॉम से उनसठ सौ एंगस्ट्रॉम होता है। नारंगी रंग का तरंगदैर्ध्य उनसठ सौ एंगस्ट्रॉम से बासठ सौ एंगस्ट्रॉम होता है। लाल रंग का तरंगदैर्ध्य बासठ सौ एंगस्ट्रॉम से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम होता है। चलिए आगे देखते हैं।
धूप के चश्मे की पावर की क्षमता कितनी होती है? शून्य डायोप्टर। एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है कितनी? अनंत। प्रसारी ब्रह्मांड की संकल्पना किस सिद्धांत पर आधारित होती है? प्रसारी ब्रह्मांड की संकल्पना डॉपलर प्रभाव या डॉपलर इफेक्ट पर आधारित होती है। जल में वायु की बुलबुला या एयर बबल किस प्रकार के लेंस की तरह व्यवहार करता है? तो अवतल लेंस की तरह व्यवहार करता है। खोज बत्ती या सर्च लाइट में कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो खोज बत्ती या सर्च लाइट में अवतल दर्पण का उपयोग होता है। रमन प्रभाव या रमन इफेक्ट का संबंध किस प्रकार की किरणों से है? सभी पारदर्शी माध्यम के किरणों से है। ध्वनि के पुनरुत्पादन या रिप्रोड्यूसिंग के लिए सीडी या कॉम्पैक्ट डिस्क या ऑडियो प्लेयर में क्या प्रयुक्त होता है? Laser beam. जब दो समांतर समतल दर्पण के मध्य कोई वस्तु रख दी जाती है तो उस पर अनंत प्रतिबिंब बनते हैं। जब लाल, नीले तथा हरे प्रकाश का पुंज एक स्थान पर पड़ता है तब प्रकाश का रंग कैसा प्रतीत होता है? सफेद। मानव आंख दृश्य प्रकार किस तरंग दैर्ध्य के लिए सर्वाधिक सुग्राही होती है? पचपन सौ एंगस्ट्रॉम के लिए। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगभग 8.5 मिनट लगता है। जब प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तब अपवर्तन के पश्चात सूर्य का प्रकाश अपने विभिन्न वर्गों या रंगों में विभाजित हो जाता है। इस प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं तथा प्रकाश से प्राप्त विभिन्न रंगों का समूह वर्ण क्रम या स्पेक्ट्रम कहलाता है। चंद्रमा से आने के बाद प्रकाश हम तक कितने समय में पहुंचता है? 1.3 सेकेंड में पहुंचता है। इंद्रधनुष के रंगों का सही अनुक्रम है बैंगनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी एवं लाल। बेनी हा पी ना ला। इंद्रधनुष बनने का वर्ण विक्षेपण, अपवर्तन एवं पूर्ण आंतरिक परावर्तन आदि भौतिक परिघटनाएं उत्तरदायी होती है। सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरणें को किस दर्पण की सहायता से एक बिंदु पर केंद्रित किया जा सकता है? अवतल दर्पण के द्वारा। पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य की नंगी आंखों से देखने से आंख को क्षति पहुंचती है। रेटिना के जलने के लिए सूर्य की कौन सी किरणें उत्तरदायी है? पराबैंगनी या अल्ट्रावायलेट रे। आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा अधिक प्रकीर्णन के कारण समुद्र नीला प्रतीत होता है। चलिए आज के वीडियो में इस टॉपिक यानी ऑप्टिक्स को ख़त्म कर दिया गया है।